चलिए गुड मॉर्निंग आप सभी को भी गुड मॉर्निंग। हमारे मोबाइल में भी क्लियर ही दिखा रहा है, इसीलिए हम देख लिए थोड़ा, ठीक है ना। चलिए आइए पहला क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। बताइए, देखिए आज हमारे टाइपिस्ट जी अवेलेबल नहीं थे कल, ठीक है, इसीलिए बहुत ज़्यादा हम इसको मतलब डेकोरेट तो नहीं कर पाए हैं क्वेश्चन को, लेकिन क्वेश्चन सब के सब आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए ये स्पेशल, चलिए चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, क्या कह रहा है क्वेश्चन। देखिए आज हो सकता है कि क्वेश्चन का क्वालिटी थोड़ा सा, मतलब लिखावट का क्वालिटी, क्वेश्चन का क्वालिटी नहीं, थोड़ा डाउन दिखे, आपको मैनेज कर लेना है आज के लिए, ठीक है। देखिए कह रहा है क्या आपका कि एमएस एक्सेल 2016 कस्टम सेटअप को छोड़कर, किसको कस्टम यानी कि कस्टम सेटअप को छोड़कर मार्जिन सेटअप यानी कि पेज लेआउट मेन्यू के अंतर्गत के लिए तीन विकल्प प्रदान करता है, उसकी पहचान करिए। समझिए बातों को, जैसे कोई भी पेज अगर आप बनाते हैं, मैं दिखाता हूं, देखिए अगर मान लीजिए ये पेज आप बना रहे हैं, ठीक है, ये पेज आप मान लीजिए कि बना रहे हैं, अब इसमें क्या है कि आपको ऊपर से भी थोड़ा जगह छोड़ते हैं, इस साइड से भी छोड़ते हैं, इस साइड से भी छोड़ते हैं, इधर से भी छोड़ते हैं। तो कहने का मतलब आप जगह जो छोड़ते हैं ना, उसी जहां पे आप लिखते नहीं है कुछ, जो जगह छोड़ते हैं उसी को क्या बोलते हैं, मार्जिन कहते हैं, ठीक है ना। तो यही कह रहा है एमएस एक्सेल में आप मार्जिन जो छोड़ते हैं, ये आपका कौन कौन सा मार्जिन होता है इसके बारे में आपको बताना है। लेकिन कस्टम को छोड़कर, कंप्यूटर में जब ये कस्टम शब्द आता है ना, इसका मतलब होता है कि अपने मन से डिसाइड करना, और बाय डिफॉल्ट का मतलब क्या है कि कंप्यूटर में पहले से डिसाइड है, हमें उसे सिर्फ सिलेक्ट करना है। समझ गए बातों को। चलिए अब बताइए इसका क्या होगा। तो इसका मैं चाह रहा हूं कि ऐसे जो भी क्वेश्चन अब आएगा उसका थोड़ा सा आपको प्रैक्टिकल भी एक झलक दिखाया जाए, ठीक है। तो क्वेश्चन के आंसर देने से पहले आइए हम थोड़ा सा आपको ले चलते हैं प्रैक्टिकल के दुनिया में, ठीक है। ये देखिए, ये आपको क्या खुला हुआ है, एमएस एक्सेल है, दिख रहा है सबको? सबको दिख रहा है ना? गुड इवनिंग सर। अरे गुड इवनिंग कहाँ हुआ अभी, अभी तो सुबह है जी। चलिए देखिए, ये आपका क्या खुला हुआ है, एमएस एक्सेल। एमएस एक्सेल में आपको क्या क्या दिख रहा है, तो सबसे पहले मैं आपको ऊपर में जो दिख रहा है ना, देखिए पेन किधर से लूं मैं, देखिए मैं माउस से बताता हूं, आप समझिएगा ना, तो इधर उधर ये हिल जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि है थोड़ा सा छोटा। रुकिए इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं ना। अब आपको बड़ा बड़ा थोड़ा दिख रहा है, हाँ अब बड़ा बड़ा आपको दिख रहा है। चलिए देखिए, यहाँ पे सबसे ऊपर में आप क्या देख रहे हैं, तो बुक वन लिखा हुआ है। क्या लिखा आपका, बुक वन लिखा हुआ। बुक वन आपका एमएस एक्सेल फाइल का फाइल का बाय डिफॉल्ट नेम होता है, ठीक है ना। बुक वन जो होता है क्या होता है आपका बाय।
बाय डिफॉल्ट आपका नेम होता है। क्या होता है? बाय डिफॉल्ट नेम जो होता है एम एस एक्सेल का, ये आपका बुक वन के नाम से जाना जाता है। हालांकि आप जो चाहते हैं वो रख सकते हैं एडिट करके, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे इसको क्या बोलते हैं? टाइटल बोलते हैं। ये आपका टाइटल बार होता है। टाइटल बार के जो नीचे होता है ना, इसे मेन्यू बार कहते हैं। जैसे कि आपका फाइल हो गया, होम हो गया, इंसर्ट हो गया, ड्रॉ हो गया, पेज लेआउट, फार्मूला हो गया, डाटा, रिव्यू, व्यू और आपका हेल्प हो गया। ये सब कुछ हमने प्रैक्टिकल में पहले से आप लोगों को पढ़ा रखे हैं, ठीक है ना। अब उसके नीचे देखिए जो हमारा क्वेश्चन क्या था, कह रहा था कहाँ पेज लेआउट में जाना है। तो सबसे पहले हमको कहाँ जाना पड़ेगा? पेज लेआउट में। तो चलिए हम चलते हैं पेज लेआउट। ये पेज लेआउट हो गया। अब इस पेज लेआउट के अंदर जब आए तो यहाँ पे आपको मार्जिन दिख रहा है, क्योंकि हमारा क्वेश्चन किससे संबंधित था? मार्जिन से। तो मार्जिन पर जब क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको कौन कौन मार्जिन खुला। तो सर यहाँ पे जो मार्जिन खुला ये हमारा कौन कौन मार्जिन है, देखिए यहाँ पे जो मार्जिन खुला ये देखिए आपका कौन कौन है वो, एगो आपका नॉर्मल मार्जिन है, दूसरा आपका वाइड है और तीसरा नैरो है, और उसके बाद कस्टम मार्जिन है सबसे नीचे। तो कह रहा है क्वेश्चन में कस्टम को छोड़ देना है, तो बच क्या गया? बच गया आपका नॉर्मल, वाइड एंड नैरो। क्या बच गया? नॉर्मल, वाइड और नैरो। नॉर्मल में हम सब साइड से बराबर देते हैं जो बाई डिफॉल्ट आपका रहता है। वाइड में हम थोड़ा ज़्यादा छोड़ते हैं और नैरो में बहुत कम कम छोड़ते हैं। जैसे कि अगर कोई पेज के सिर्फ आपको पढ़ने के लिए निकालना है तो सिर्फ पढ़ने के लिए अगर निकालना होगा ना तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, नैरो मार्जिन दे देते चाहता कि हमारा पेज खराब ना हो, ज़्यादा दूर तक मतलब यहाँ तक वर्ड लिखा हुआ ही आ जाए। समझ गए बातों को? चलिए अब क्वेश्चन का आंसर दीजिए आप लोग, क्या होगा अब दीजिए, बताइए क्या होगा आंसर, क्या होगा आंसर? जैसे जैसे क्वेश्चन आएगा ना हम आपको प्रैक्टिकल इतना तक तो दिखा ही देंगे ना कि आपको प्रैक्टिकल का भी आइडिया पूरा लग जाएगा। क्या हो जाएगा? डी। किसको किसको लग रहा है कि कस्टम को छोड़ करके क्या होगा आपका? नॉर्मल, वाइड और आपका नैरो होगा। क्या होगा? नॉर्मल, वाइड एंड आपका नैरो होगा, ठीक है ना। नॉर्मल, वाइड और नैरो होगा, कस्टम को छोड़ करके ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? नॉर्मल, वाइड एंड आपका नैरो। ये आपका जैसे कि इसको सामान्य बोलते हैं, इसको चौड़ा और इसको संकड़ा बोलते हैं। नैरो का मतलब क्या होता है? कम, चौड़ा मतलब वाइड मतलब क्या? चौड़ा, और आपका सामान्य मतलब क्या होता है? नॉर्मल होता है, ठीक है। चलिए समझ गया, ऑप्शन आपका क्या होगा? अगला क्वेश्चन में बढ़े। चलिए अगला क्वेश्चन को देखिए और जवाब दीजिए। दीजिए अगला क्वेश्चन का आंसर दीजिए। बारिश हो रहा है लेकिन फिर भी बहुत जम के ही गर्मी है, समझ गए। चलिए कह रहा आपका एक्सेल में स्तंभ यानी कि कॉलम को डैश के रूप में आपका लेबल किया जाता है। किस रूप में लेबल किया जाता है? डैश के रूप में। तो किसको कह रहा है? कॉलम को। किसको? कॉलम।
कॉलम को प्रदर्शित किया जाता है। सबसे पहले आपको एक्सेल पता है? नहीं पता है सर, तो आइए दिखा देते हैं। आइए, यही हमारा एक्सेल है। हाँ जी सर, यही एक्सेल है। चलिए देखिए, एक्सेल में जो हमारा होता है, ये जो देख रहे हैं एक दो तीन चार चार पाँच छः, तो ऐसे जो जाता है इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं? तो सर ये है रो, ये क्या हमारा रो है सर, ये क्या आपका रो है। लेकिन यहाँ जो नीचे के तरफ आ रहा है, ठीक है ना, यहाँ जो आप देख रहे हैं जो आपका नीचे के तरफ आ रहा है, इधर देखिए, इधर देखिए, ये जो नीचे के तरफ जो आ रहा है इसी को क्या बोलते हैं, कॉलम बोलते हैं। ये हमारा क्या है, कॉलम। कॉलम को किससे दिखा रहे हैं, ए बी सी डी, और लास्ट कहाँ जाता है, एक्स एफ और आपका डी जाता है। कहाँ जाता है लास्ट, एक्स एफ और आपका डी जाता है। यहीं पे अगर हम रो की बात करते हैं तो रो कहाँ तक जाता है, लास्ट जो जाता है आपका दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ आपका छिहत्तर, ये आपका लास्ट रो जाता है, ठीक है। ऐसे प्रैक्टिकल देख करके पढ़ना कितने लोगों को पसंद है और कितने लोगों को मन है कि सिर्फ हम हमें सर लिख दीजिए, और प्रैक्टिकल देखना कितने लोगों को पसंद है, ये प्रैक्टिकल देखना कितने लोगों को पसंद है। अगर आप में से मान लीजिए कि ज़्यादा लोगों को पसंद नहीं होगा कि सर ये मत दिखाइए, तो ये नहीं दिखाएंगे, ठीक है ना, एक्सेप्ट डी, ठीक है। और ये आपका दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ आपका कितना हो जाएगा, छिहत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो इसको किससे दिखाते हैं, कॉलम को किससे दिखाते हैं, तो लेटर से दिखाते हैं, लेटर या फिर अल्फाबेट से। और इसको किससे दिखाते हैं, रो को नंबर से दिखाते हैं, नंबर से दिखाते हैं, नंबर से दिखाते हैं। अरे किसको किसको ऐसे पसंद है? हम्म, चलिए आगे बढ़े। देखिए तो समझ गए बात, दिखाइए हमको सर, ओके प्रैक्टिकल ही सही रहता है प्रभु, ठीक है, ठीक है। हम प्रैक्टिकल भी दिखाएंगे और थ्योरी दोनों करवा देंगे, टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, काम खत्म। जो पढ़ते हैं वही अच्छा है। ऐसे ही सर दिखाइए सर प्रैक्टिकल और हाँ ठीक है जी सर प्रैक्टिकल ठीक है। मतलब मैक्सिमम लोगों को पसंद है कि सर क्वेश्चन भी कराइए साथ में प्रैक्टिकल भी दिखाइए, क्योंकि बहुत लोगों को तो प्रैक्टिकल का आता पता भी नहीं होगा, ठीक है ना, आता पता भी नहीं, मैं सही बता रहा हूँ, प्रैक्टिकल का आता पता भी नहीं होगा बहुत लोगों को, ठीक है ना। चलिए देखिए प्रैक्टिकल कराने के लिए दिखाने के लिए पता होना चाहिए अच्छे से, ठीक है ना, नहीं तो प्रैक्टिकल में बहुत फंसते हैं लोग। चलिए आगे देखिए, इसका आंसर फिर बताइए कौन सा हो जाएगा, बताइए। ए बी सी डी से हम किसको दिखाते हैं, कॉलम को। इससे मतलब ए बी सी डी से किसको दिखाते हैं, कॉलम। और एक दो तीन चार इससे किसको दिखाते हैं, तो रो को दिखाते हैं, रो। और सबसे ज्यादा जो मैक्सिमम नंबर ऑफ ये मैक्सिमम कितना होता है, मैक्सिमम दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर। और ये जो है हमारा, ये कॉलम जो है हमारा, ये मैक्सिमम कितना होता है डीआर, तो ये होता है आपका ए से शुरू होता है कहाँ, एक्स एफ आपका डी तक जाता है, ठीक है। मैं यहाँ भी लिख दूंगा ताकि आपके पीडीएफ से रिवीजन करने में अच्छा रहेगा।
सर फ्री में बहुत हाँ, भलाई हो रहा है जिसकी तरह, ठीक है, हाँ फ्री में बहुत भलाई होगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अरे पूरा मतलब जी जान से करूंगा फ्री, मैं ये नहीं सोचता हूँ फ्री है पेड है, सब में पूरा ही देता हूँ, ठीक है ना। हम्म, चलिए अगला देखिए, यहाँ पे देखिए बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, समझिए। कर आपका एमएस पावर पॉइंट 2016 में तस्वीर शामिल करने के लिए शॉर्टकट की क्या है? जैसे कि कह रहा है what is the shortcut key, इसका शॉर्टकट की क्या है? टू इंसर्ट पिक्चर इन आपका एमएस पावर पॉइंट। जब आप एमएस पावर पॉइंट में पिक्चर को इंसर्ट करेंगे तो शॉर्टकट की क्या होगा? क्या होगा शॉर्टकट की? क्या होगा शॉर्टकट की? तो आपका अल्ट एन और आपका पी होता, पी से क्या होता आपका पिक्चर। पिक्चर इंसर्ट करना तो क्या करेंगे पी, मतलब आपका शॉर्टकट की क्या होगा आपका, इसका इसका शॉर्टकट की क्या होगा आपका अल्ट प्लस में आपका एन और प्लस में आपका पी। तो ये किसके लिए पी हो गया, मतलब पिक्चर के लिए। इसके मतलब सर अगर हमको वर्ड को इंसर्ट करना होगा तब तो हो जाएगा। अगर एम एस एक्सेल में कोई वर्ड आर्ट को अगर इंसर्ट करना है, कोई वर्ड आर्ट है, ठीक है, अगर कोई वर्ड आर्ट है, अगर वर्ड आर्ट है, इसको अगर इंसर्ट करना है, इंसर्ट करना है, करना है तब कैसे करेंगे सर ये बताइए। ठीक है आइए बताते हैं। इसका क्या हो जाएगा अल्ट प्लस में आपका एन और वर्ड के लिए क्या होगा डब्लू। सर जब पी होता था पिक्चर के लिए तो वर्ड के लिए क्या हो जाएगा आपका डब्लू हो जाएगा। बस इतना बात ध्यान रखिएगा, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। हाँ इंसर्ट, ठीक है ना। तो पिक्चर के लिए क्या हो जाएगा अल्ट एन पी, ठीक है, और वर्ड आर्ट के लिए क्या हो जाएगा आपका अल्ट एन और डब्लू हो जाएगा। बस इतना बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़े। आप लोग के उधर बारिश हो रहा है क्या? बारिश हो रहा है नहीं हो रहा है? बारिश हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हमारे इधर तनका हुआ है, ज़्यादा नहीं हुआ है पटना, तनका इतना सा हुआ है, ठीक है। आपके इधर ज़्यादा हुआ है क्या? आइए देखिए क्या रहा है क्या, निम्नलिखित में से किसे किन्हीं लो लेवल लैंग्वेज के रूप में आपका परिभाषित किया जाता है। लो लेवल लैंग्वेज, हम हर दिन पांच क्वेश्चन का लेवल प्रैक्टिकल मतलब ओरिएंटेड रखेंगे और पांच क्वेश्चन आपका थ्योरी ओरिएंटेड रखेंगे, ठीक है ना। पांच क्वेश्चन ऐसा रखेंगे जो आपको M S Excel, power point, Word और प्रैक्टिकल शॉर्टकट की से संबंधित होगा। पांच क्वेश्चन रखेंगे जिसको आपको पूरा फंडामेंटल को कवर करेगा, ठीक है ना। तो सब में ये चीजें आपको काम आ जाएगा। देखिए तो कह रहा आपका क्या लो लेवल लैंग्वेज के रूप में परिभाषित किया जाता है। तो सबसे पहले बात आपको हाई लेवल लैंग्वेज पता है नहीं सर, तो लिख देते हैं हम, लीजिए क्या आपका high level level language, high level हाई लेवल अगर लैंग्वेज की बात करते तो कौन कौन हो जाता है आपका? सी हो जाता है, सी प्लस प्लस हो जाता है आपका, जावा होता है, पाइथन होता है, पाइथन होता है, पीएचपी होता है आपका, विजुअल आपका बेसिक होता है, उसके बाद आपका पर्ल होता है, उसके बाद कोबोल होता है, उसके बाद आपका बेसिक होता है, उसके बाद पास्कल होता है, पास्कल होता है। ये सब रूबी हो गया आपका, यहाँ पे मैं ऊपर में लिख देता नीचे में जगह नहीं, जैसे कि आपका रूबी हो गया, रूबी हो गया, तो ये सब आपका क्या आ गया, फॉरट्रेन हो जाएगा। यहाँ और जगह नहीं, ऊपर लिख देते तो फॉरट्रेन, फॉरट्रेन हो गया आपका, फॉरट्रेन हो गया, ठीक है। ये सब के सब आपका कैसा लैंग्वेज आता है, हाई लेवल। तो सर लो लेवल लैंग्वेज कौन है ये भी तो बता दीजिए, आइए बता देते हो भी। देखिए आपका low low level level language, low level language की बात करेगा तो आपका क्या हो जाएगा, लो लेवल लैंग्वेज, जैसे कि आपका बाइनरी, बाइनरी लैंग्वेज, लैंग्वेज, और आप बोल सकते हैं मशीन, इसी को मशीन लैंग्वेज बोल दीजिए, मशीन लैंग्वेज, लैंग्वेज, या फिर assembly language, assembly language, language. तो ये आपका लो लेवल होता है, ये हाई लेवल। तो सर लो लेवल के याद कर लेते हैं, बाकी जो बच गया हाई लेवल में उसको डाल देते हैं। क्या बोले, यही बात है ना कि सर लो लेवल को याद रख लेते हैं, बाकी जो बचेगा उसको हाई लेवल में डाल देंगे, ठीक हो जाएगा ना, एकदम ही ठीक हो जाएगा। क्यों नहीं ठीक होगा, समझिए बातों को, क्यों नहीं ठीक होगा, एकदम ही ठीक होगा। चलिए देखिए, तो कहने का मतलब आपका क्या हो जाएगा इसमें, आंसर बताइए आप लोग, आंसर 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 हमारा देखिए बेसिक, कोबोल, फॉरट्रेन, ये सब क्या होता है, high level. C, C plus plus भी आपका हाई लेवल होता है। फॉरट्रेन का मतलब क्या होता है आपका, फार्मूला, फार्मूला ट्रांसलेशन होता है। और कोबोल का मतलब क्या होता है, common business, common business, business oriented language, language. और आपका बेसिक हो गया, सी हो गया, सी प्लस प्लस जो होता है आपका सेमी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड होता है, इसको भी लिख लीजिए, सी प्लस प्लस जो होता है हमारा सेमी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, ये क्या होता है, semi object oriented language.
लैंग्वेज, ठीक है, आपका रूबी हो गया। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? अरे आंसर तो कोई बतावे नहीं किया अभी तक, हमको लग रहा है कि बता दिए हैं जी, सेमी ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो मतलब आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन आपका डी सर, असेंबली लैंग्वेज होगा, यही होगा लो लेवल, बाकी हाई लेवल है, बाकी हाई लेवल है, ठीक है। Thank you, thank you, thank you, thank you so much, thank you so much. चलिए इतना प्यार दिखाने के लिए थैंक यू। बस आप डेली जुड़िए, पढ़िए, हमारा बस यही मतलब मकसद है कि आपको अच्छा से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कर सके, ठीक है ना। और ये सब चीज़ें आपको पीडीएफ से भी रिवीजन करना है। एक बार अगर इस पर नज़र डाल लिए ना तो लैंग्वेज से आने वाला कहानी आपका साफे हो जाएगा, सीधे सीधे लैंग्वेज से आने वाला क्वेश्चन सब बन जाएगा, ठीक है। चलिए समझ गए क्वेश्चन को, हाई लेवल याद रखना है, लो लेवल याद रखना है। इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, आने की चार नंबर हो जाएगा। अगला ये देखिए, बताइए पांच नंबर क्वेश्चन बताइए क्या कह रहा है। कह रहा है कि आपका एमएस एक्सेल में वर्कशीट का नाम कैसे बदलते हैं। जैसे कि आपका एमएस एक्सेल होता है ना, उसमें अगर सर वायरस से भी, बिल्कुल बिल्कुल वायरस से भी कराएंगे, ब्राउजर से, सबसे कराएंगे, लेकिन एक के दिन में सब कुछ पॉसिबल नहीं है ना। हमारे कहने का मतलब जो क्वेश्चन हम आज उठा लिए हैं उसका पहले विस्तार से बता दे, जब जिस जिस दिन वायरस का उठाएंगे ना, वायरस का विस्तार करते हैं। आप चिंता ना करिए, आई एम अवेलेबल है, ठीक है। देखिए तो कह रहा है एमएस एक्सेल में वर्कशीट का नाम बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो सबसे पहले आपको एमएस एक्सेल दिखा देते हैं और वर्कशीट का नाम बदल के दिखा देते हैं आपको, आपको अपने आप आंसर पता चल जाएगा। देखिए ये आपका क्या है सर, एमएस एक्सेल है ये। तो एमएस एक्सेल में क्या करना है आपको, वर्कशीट का नाम बदलना है। हाँ जी सर, वर्कशीट का नाम बदलना। तो वर्कशीट देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देख रहे हैं, ये सब वर्कशीट का नाम है, ये देख रहे हैं, आपको दिख रहा है वर्कशीट फाइव हो गया, फोर हो गया, थ्री हो गया, टू हो गया, वन हो गया। तो इसका नाम अगर पहले से बाई डिफॉल्ट ही है, ये आपको हम थोड़ा बड़ा कर देते हैं, आपको दिखेगा। देखिए यहाँ पे देखिए कितने लोगों को नीचे दिख रहा है नाम लिखा हुआ, sheet one, sheet two, sheet three सब लिखा हुआ दिख रहा है ना। यूट्यूब पीडीएफ खुलेगा वहां रिवीजन करने के लिए, बिल्कुल खुलेगा, ठीक है ना। अगर कहीं धोखा से अगर लॉक लग गया होगा तो हम उसको खुलवा देंगे, ठीक है। यूट्यूब पीडीएफ खुलेगा, खुलेगा, वहां पे जाना है, सेट वाइज रिवीजन करना है। पहले सेट नंबर वन को खोलना है, पांच मिनट रिवीजन करना है, सेट टू को, फिर फिर सेट थ्री को, ऐसे सीक्वेंस में वहां रिवीजन करना है जाकर के, ठीक है। उसको स्टोर नहीं करना है मोबाइल में, रिवीजन करना है, दिमाग में स्टोर करना है, ठीक है। देखिए यहाँ लिखा हुआ ना sheet one, sheet two, sheet three, sheet four, sheet five, ऐसे आगे की तरफ बढ़ रहा है। इसी को करा रीनेम करने के लिए, मतलब इसका नाम बदलने के लिए। अब देखिए हमारे पास हम माउस पहले ही से सेट कर रखे हैं इसमें, तो इस पर हम क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, क्या, राइट क्लिक। देखिए ये हमारा माउस हो गया, ये माउस घूम रहा है, दिख रहा है आपको। देखिए अब इस पर हम क्या करेंगे, देखिए ये हम क्या किए, राइट क्लिक किए, राइट क्लिक कर दिए तो देखिए यहाँ पे रीनेम का ऑप्शन आ गया, रीनेम का ऑप्शन आ गया। रीनेम पर क्लिक किए, देखिए यहाँ पे आपका, अब हम यहाँ जो भी चाहे वो नाम लिख सकते हैं, ठीक है ना। हम कीबोर्ड कनेक्ट कर लेते हैं ताकि आपको लिख के दिखा देंगे। देखिए एक सेकंड रुक जाइए, हम जरा इधर से कीबोर्ड को निकाल लें।
यहाँ से एक्चुअली निकालना पड़ेगा। आप एक सेकंड वेट करिए। देखिए हमने कीवर्ड ले आया और इसमें मैं लगा देता हूँ। देखिए अब हमने बोर्ड में कीवर्ड भी लगा दिया। देखिए अब जैसे ही यहाँ पे मान लीजिए कि हम राइट क्लिक कर दिए थे पहले, और उसके बाद क्या हम यहाँ रीनेम पर क्लिक कर दिए। अब यहाँ कंप्यूटर लिखना चाहते हैं तो लिख दीजिए आप। ये दिख रहा है आपको कीवर्ड, ये हमारा कीवर्ड है C O M P U T E R, computer, ठीक है। अब जैसे हम ये कंप्यूटर लिख दिए, अब हमारा ये नाम क्या हो गया, सीट का बदल गया। देखिए अब पहले यहाँ सीट नंबर थ्री था, अब क्या हो गया, नाम इसका बदल गया, बदल गया ना, क्या हो गया, नाम आपका बदल गया। अब देखिए इस सीट पर आएंगे, कहीं भी जाएंगे, ठीक है, बाकी सीट का सेम है, इसका नाम कंप्यूटर हो गया, ठीक है। आइए अब बताइए आंसर क्या होगा, बताइए, बहुत गर्मी है यार, बताइए ना अब क्या होगा। सबसे पहले आप क्या किए हैं, तो राइट क्लिक किए हैं, किए कि नहीं किए, राइट क्लिक किए, कहाँ पे, सीट पे, और उसके बाद कहाँ गए, रीनेम में गए हैं, राइट क्लिक किए हैं, फिर रीनेम में गए हैं, और रीनेम में जब ये गए हैं तो वहां पे आप क्या देखे हैं कि ये ऑप्शन था रीनेम पर क्लिक, इसके उसके बाद जो भी आपको नाम रखना है उसके बाद आपको नेम टाइप कर देना है, कर देना है। जो आप रखना चाहते हैं, आप कौन सा नाम रखना चाहते हैं वो आपको क्या करना है, टाइप कर देना, बस काम खत्म। सीख गए हैं, मतलब प्रैक्टिकल भी देख लिए सर और क्वेश्चन भी बना लिए, दोनों काम हो गया, ठीक है, दोनों काम हो गया। ये थोड़ा सा ज़्यादा अंतर है किसमें, जो खाली पीडीएफ पढ़ेगा और जो क्लास पढ़ेगा उसके अंदर भी अंतर रहेगा। आगे देखिए, चलिए क्वेश्चन नंबर छः का आंसर दिया जाए आप लोग के द्वारा, दीजिए छः का आंसर दीजिए, छः का आंसर दीजिए। क्या कह रहा है, कह रहा है कंप्यूटर के संदर्भ में ए एल यू का तात्पर्य क्या है। अब बहुत लोग खाली इसका आंसर याद करके रखने रहता है, क्या, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, उससे काम नहीं चलेगा। बात को समझिए, क्योंकि एग्जाम का स्टैंडर्ड ऊपर उठ रहा है, रैम रोम का फुल फॉर्म पूछने वाला जमाना खत्म हो गया, ए एल यू के फुल फॉर्म खाली पूछा जाएगा, जमाना खत्म हो गया। अगर आप वह क्वेश्चन पढ़ रहे हैं और आप गुरुजी भी वह पढ़ा रहे हैं तो आप दुग्धे में हैं, इतना मान लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या आपका ए एल यू, सबसे पहले बात आपका ए एल यू है, ये किसका पार्ट है आपका, सीपीयू का पार्ट है। किसका पार्ट है आपका, सीपीयू का। अगर हम यहाँ पे सीपीयू की बात करें, अगर हम मान लीजिए कि ये हमारा अगर सीपीयू है, क्या आपका सीपीयू है, तो सीपीयू को क्या क्या बोलते हैं, तो सीपीयू का मतलब आपका सेंट्रल, सेंट्रल प्रोसेसिंग, प्रोसेसिंग आपका यूनिट होता है। दूसरी बात, इसको और किस नाम से जानते हैं सर, ये तो बताइए। हाँ बताते हैं ना, इसको ब्रेन ऑफ कंप्यूटर बोलते हैं, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर बोलते हैं। और उसको कुछ बोलते हैं, हाँ बोलते हैं इसको, और क्या बोलते हैं, प्रोसेसर, प्रोसेसर या फिर माइक्रो, माइक्रो माइक्रो प्रोसेसर भी बोलते हैं। तो brain of computer, central processing unit को ब्रेन ऑफ कंप्यूटर या फिर क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, प्रोसेसर या माइक्रो प्रोसेसर। कई बार आपका कोई नाम लेता है तो नाम के साथ कुमारो लगा देता है, और कई बार कहता है अरे फलाना इधर आओ ना, कहता है कि नहीं कहता है, ठीक है। तो वही बात है, प्रोसेसर बोल दिया या माइक्रो प्रोसेसर बोल दिया तो उसका पूरा नाम हो गया। सर मुझे आप भी काम करने आता है work Excel power point, but मुझे नेम नहीं याद रहता। हाँ तो नेम याद हो जाएगा धीरे धीरे कर करके, ठीक है, धीरे धीरे कर करके नेम याद है। अब कंट्रोवर्सी से नहीं डरते हैं? अरे नहीं, हम कंट्रोवर्सी करते ही नहीं जो कंट्रोवर्सी से डरेंगे, करते ही नहीं है। तो चलिए देखिए, हमें पढ़ाने से मतलब उस से मतलब नहीं रहता जी। चलिए देखिए, क्या आपका ए एल यू है, उसके बाद आपका सी यू है, उसके बाद आपका सबसे पहले ऊपर में आप सी यू लिखिए, क्या लिखिए, सी यू, उसके बाद आपका ए एल यू, उसके बाद आपका क्या एम यू। अब देखिए यहाँ पे तीन चीजें होता है सीपीयू के अंदर, आपका क्या होता है, तीन चीजें होता है। ये तीन चीजें आपका कौन कौन है, तो एगो आपका सी यू है, एगो आपका एल यू और दूसरा आपका एम यू है। समझ गए बातों को ना? तो कंट्रोल यूनिट होता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है और आपका मेमोरी यूनिट होता है। कंट्रोल यूनिट का काम क्या होता है कि इनपुट आउटपुट के ऊपर कंट्रोल रखना। एल यू का काम क्या होता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, और एम यू का काम क्या होता है, आपका मेमोरी यूनिट, ठीक है ना। एल यू का मतलब क्या आपका अर्थमेटिक, अर्थमेटिक आपका लॉजिक, लॉजिक अर्थमेटिक, यहाँ पे आपका फुल फॉर्म दिया, देखिए अर्थमेटिक आपका लॉजिक आपका यूनिट, लॉजिक आपका यूनिट, क्या आपका अर्थमेटिक लॉजिक आपका यूनिट। अब यहाँ पे चीजों को थोड़ा समझिए, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, अर्थमेटिक का जो काम होता है ना, ये अर्थमेटिक है, इसका काम होता है जोड़ घटाव गुना भाग रूट एक्सपोनेंशियल, इन सबों चीजों पर निगरानी रखना किसका काम है, अर्थमेटिक का। इसका काम क्या है, जैसे कि आपका जोड़ हो गया, घटाव हो गया, गुना हो गया, भाग हो गया, यानी कि आपका रूट हो गया, एक्सपोनेंशियल जो पढ़े ना, e to the power x होता है एक्सपोनेंशियल, इस सब पर नजर कौन रखेगा, तो अर्थमेटिक। लेकिन इसका अगला वाला जो पार्ट है इसको देखिए, लॉजिक है। इसका काम क्या होता है, डेटा को कंपैरिजन करना। इसका काम क्या होता है, तो डेटा को कंपैरिजन करना, यानी कि डेटा को क्या करना, कंपैरिजन करना। डेटा को क्या करना, कंपैरिजन करना, कि छोटका है कि बड़का है कि मझिला है, ये सब होता है ना। तो इसको कंपैरिजन करने का काम किसका होता है, मतलब लॉजिक यूनिट का। मतलब डेटा को कंपैरिजन करना है। कंपैरिजन किस मायने में कर रहा है कि छोटा है या बड़ा है, बराबर है, मैचिंग है, सेलेक्टिंग है, ये सब का काम कौन करता है, यही करता है। जैसे कि आपका मैचिंग, मैं एग्जांपल लिख देता हूं दूसरे पेन से, रुकिए, मैचिंग या सेलेक्टिंग, सिलेक्टिंग हो गया, मैचिंग हो गया, या कंपेयर हो गया, तो इस सब का काम कौन करता है आपका, ये करता है। या छोटा बड़ा, जैसे कि छोटा हो गया या बड़ा हो गया या बराबर हो गया या बराबर हो गया, तो इस सब का काम कौन देखता है, ये सब का काम आपका लॉजिक देखता है, ठीक है ना। तो ये आपका, ये जो है ना, इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, ये आपका मैथमेटिक्स का काम देखता है, मैथ से संबंधित होता है। अब क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए, क्या हो जाएगा। हाँ डियर एक बात बता दे, आज अपना प्रगति बैच में क्लास नहीं होगा, ठीक है ना। प्रगति बैच में आज क्लास इसलिए नहीं होगा क्योंकि हमारे टाइपिस्ट जी कल नहीं आए थे, उनका कुछ विशेष काम था, तो इसीलिए वो थोड़ा काम वर्क आपका पेंडिंग हो गया, ठीक है ना। सबको कुछ ना कुछ काम होता है, ठीक है ना, अपने पर्सनल जीवन भी होता है, ठीक है, तो इसीलिए करके, ठीक है, हम तो अवेलेबल है, लेकिन आज का क्लास प्रगति बैच में नहीं होगा, ठीक है ना। कल से फिर आपका कंटिन्यू चलेगा, ठीक है। चलिए आज का क्लास सिर्फ प्रगति बैच में नहीं होगा, चलिए रामबान बैच चलेगा, रामबान बैच चलेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं, प्रगति बैच में आज का क्लास सिर्फ नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। और खाली इसका फुल फॉर्म याद नहीं रखना है, फुल फॉर्म बताने के लिए हमें क्वेश्चन बिल्कुल नहीं लेकर के आए हम ये बताना चाह रहे थे अर्थमेटिक का मतलब आपका ये फंक्शन करना और लॉजिक का मतलब का अलग है, कंपेरिजन करना, मैचिंग, सेलेक्टिंग, ये सब आएगा तब आपका लॉजिक होता है। ये बात आपको ध्यान में रखना ही रखना है और रखना पड़ेगा। और डाउनलोड का ऑप्शन वहां नहीं दिया गया है, कंपनी के द्वारा डाउनलोड का ऑप्शन वहां नहीं दिया गया है, ठीक है। आपको सिर्फ पढ़ने का ऑप्शन दिया गया है, ठीक है ना। आप वहां जाकर के पढ़िए, दिक्कत क्या, मोबाइल में डाउनलोड करिएगा, कोई फाइल रहेगा कोई नहीं रहेगा, कोई डिलीट होगा, कोई उधर उधर, वहां सब सीक्वेंस में पड़ा हुआ है, सब सोच विचार करके ऐसा किया गया, सीक्वेंस में पढ़ा। जैसे पहले एक नंबर पढ़िए, फिर दो नंबर, फिर तीन नंबर, या पहला दिन आप एक नंबर पढ़ते तो दूसरा दिन दो नंबर पढ़िए, या मान लीजिए आई क्लास चार चला था, चारे का रिवीजन करिए, ऐसा इसलिए वहां पे किया गया। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन का आंसर दीजिए, क्या है आपका, देखिए लिफो पढ़िए क्या है, कर आपका कंप्यूटर के क्षेत्र में लीफो का पूर्ण रूप क्या होता है। लीफो का पूर्ण रूप क्या होता है, देखिए क्या आपका लीफो, क्या आपका आने की लीफो, लीफो का मतलब होता है last in, last in and आपका फर्स्ट, फर्स्ट आपका आउट होता है, लास्ट इन और फर्स्ट आउट। जैसे कि मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, देखिए मान लीजिए कि ये अपना एगो घर है, ये अपना एगो घर है, ठीक है, ये अपना एक घर है, ये अपना एक घर है, ठीक है, और यही घर का क्या आपका दुआरी, दुआरी है, ये घर का क्या है दुआरी। अब इधर से मान लीजिए कि सभी लोग कतार में लगे हुए हैं, ठीक है, कतार में आपका लगा हुआ है, मतलब यहाँ पे बहुत सारे लोग जो है लाइन में लगे हुए हैं, ठीक है। इसमें अंदर जाने के लिए, अंदर जाने के लिए, अंदर जाने के लिए लाइन में आपका बहुत सारे लोग लगे हुए हैं, ठीक है ना। चाचा लोग होंगे, कुछ तो मोटे मोटे भी होंगे, ठीक है ना। देखिए अब कहेंगे सर खाली लड़के क्या, नहीं लीजिए हम लड़की भी बना देते हैं, देखिए हम भेदभाव नहीं रखते हैं, लीजिए, ठीक है, समझ गया। अरे कहेगा सर इनका ऐसे ही खाली कैसे, लीजिए थोड़ा दाढ़ी भी बना देते हैं इनका, ठीक है, समझ गया। अब ये लोग लाइन में लगे हैं, ठीक है। अब धीरे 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 देख क्या होगा, ये सब लोग अंदर की तरफ जाने, लास्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है, धीरे धीरे अंदर जाने लगे। तो अगर ये सब लोग लाइन में आकर के आप खड़ा किधर से होने लगे, देखिए अब पहला नंबर पे ये थे, दूसरा नंबर पे ये, तीसरा नंबर पे ये, चौथा नंबर पे ये, चौथा नंबर पे तक सब भाई था, इधर से आप मतलब ये भी आ गई बेचारी, ठीक है, पांचवें नंबर पे ही थी। अब देखिए देखिए अब जैसे ही हुआ क्या, ये सब अंदर की तरफ आए तो पहला नंबर वाले आके यहाँ खड़ा हो गए, दूसरा नंबर वाले यहाँ, तीसरा नंबर यहाँ, चौथा नंबर यहाँ, पांचवा नंबर वाले आकर यहाँ खड़ा हो गए। अब सब लोग जब अंदर हो गए तो गेट को बंद कर दिया गया। अब अचानक गेट को खोला गया, बोला गया सब लोग लाइन से जैसे हैं निकल जाइए। तो पहले कौन निकलेगा, ये पांच नंबर वाले कौन निकलेंगे पहले बाहर, ये पांच नंबर वाले पहले निकल जाएंगे, ये बहन जी पहले ही बाहर आ जाएगी। समझ गए बातों को ना, क्या हो जाएगा, पहले ही बाहर आ जाएगी। तो कहने का मतलब ये सबसे लास्ट में इन किए थे, मतलब ये लास्ट में आपका लास्ट में इन किए थे, इन किए थे, लेकिन लेकिन आपका पहले ही बाहर निकल गए, लेकिन पहले पहले ही बाहर निकल गए, बाहर आपका निकल गए। इसे ही कहते हैं लास्ट इन और फर्स्ट आउट। समझ गए, लास्ट इन और आपका फर्स्ट आउट। प्रगति में एक का पीडीएफ रिपीट हो गया, उसको ठीक करवा देते हैं आज। आप कल भी बोले थे, हम भूल गए, आज ठीक करवा देंगे, ठीक है। चलिए, तो क्या हो जाएगा आपका लास्ट इन और फर्स्ट आउट होता है। तो ये आपका लास्ट इन, जैसे गोदामे में अगर कोई सामान रखते हैं तो पहले पीछे से रखना शुरू करते हैं, लास्ट गेट आपका भर जाता है तो ताला, लेकिन जिस दिन निकालना होता है ना तो सबसे पहले जो सबसे लास्ट में डाला, मतलब सबसे जो लास्ट में जिस बोरा को डाले थे उसको सबसे पहले निकालते हैं। तो गोदाम में भी जो चीज़ें स्टोर होता है वो भी फर्स्ट इन और लास्ट आने की जो आपका क्या आने की लास्ट इन और फर्स्ट आउट होता है, जो मतलब सबसे बाद में गया रहता है अंदर, वो सबसे पहले बाहर आपका निकलता है, ठीक है। सर बताइए ना, यूट्यूब पे जो ये सब पढ़ा रहे हैं कहाँ मिलेगा? ये पीडीएफ आपको मिलेगा platform by Naveen Kumar Singh application पर, जो आपका बैच है कंप्यूटर का, उस बैच में डाला गया है, लेकिन ये फ्री है, आप वहां जाके पढ़ सकते हैं इसको, ठीक है। अब समझ गए, और पहले हम शुरू में भी आपको बता ही दिए है बात, ठीक है। तो ये होता है, एक आपका फीफो होता है, एक लीफो होता है। क्या होता है आपका? लीफो होता है, इसका भी लिख लीजिए कहीं। ये क्या होता है आपका? लीफो होता है। देखिए।
ये आपका लिफो हो गया, लिफो का पूछा था, ठीक है। अब फीफो भी होता है वो, यानी कि फीफो होता है। फीफो का मतलब क्या होता है आपका? फर्स्ट इन, क्या होता है आपका? फर्स्ट, फर्स्ट इन एंड आपका फर्स्ट आउट, फर्स्ट आपका आउट। जैसे कि इसका उदाहरण के लिए अगर एग्जाम्पल की बात करें तो एटीएम के लिए जो अगर कोई लाइन में लगा है तो जो सबसे पहले आके लाइन में लगा है वो सबसे पहले पैसा निकालेगा और चला जाएगा। लॉकडाउन वाला सीन याद होगा नहीं, जब आने की पैसा बंद होगा उस टाइम का, ठीक है ना। देखिए तो आपका एटीएम मशीन बोल सकते हैं, एटीएम। और यहाँ पे क्या बोल सकते हैं? आलू गोदाम, आलू गोदाम या फिर और भी कुछ बोल सकते हैं जो आपको मन है, ठीक है ना। जैसे गोदाम बोल सकते हैं, डायरेक्ट गोदाम बोल दीजिए, या स्टोरेज एरिया बोल दीजिए। क्या आपका स्टोरेज, स्टोरेज एरिया, एरिया बोलिए, या फिर गोदाम बोल दीजिए जहां पे आपका बोरा उड़ा रखा है, ठीक है ना। या आप गोदाम बोल दीजिए, गोदाम भी आप बोल सकते हैं, ठीक है ना। ये सब तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा जी, क्या हो जाएगा बताइए ना। लास्ट इन और आपका नहीं नहीं लास्ट इन एंड आपका फर्स्ट आउट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका डी। कितने लोग डी दिए थे? डी वाले कौन कौन है? डी वाले कौन कौन है? सॉरी सर, ये इमेज ये बहन <laughs> ठीक है ठीक है ठीक है, अच्छा ये नहीं बनाए थे, ठीक है कोई बात नहीं, ठीक है। हाँ माफ़ी चाहते हैं जो भी है थोड़ा सा, लेकिन हमसे जो बन पाया है वो बना दिए, ठीक है। हाँ चलिए सर, कोई कॉल नहीं उठाता है, बी एस पी सी एल का क्लास ज्वाइन करना है, ठीक है। अभी आपका छुट्टी हो जाएगा ना, एक मिनट रुकिए, अभी आपका छुट्टी हो जाएगा लगभग नौ बजे के आसपास, नौ बजे आप कॉल करिएगा, ठीक है। और डायरेक्ट ऐसे भी जाइएगा तो आप वहाँ पे जाकर के रजिस्टर कर लिए हैं अगर, तो सीधे आपका बैच पे क्लिक करिएगा, आपका ज्वाइन हो जाएगा, ठीक है। करिएगा नौ बजे कॉल, मैं जा करके बोल देता हूँ नीचे, उठा लेंगे आपका कॉल, ठीक है। मैं नौ बजे भी यहाँ से जाऊँगा तो बोल दूँ, समझ गया बात। चलिए अगला क्वेश्चन दीजिए, अगला क्वेश्चन को बनाइए। ये क्वेश्चन आपको बनाना अति आवश्यक है, है कि नहीं है, है कि नहीं मित्रों बताइए। कारण निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आपका सही नहीं है। हम बार बार एक चीज का जिक्र करते हैं, जब भी आपको, ठीक है, एक कमेंट को बार बार कॉपी पेस्ट मत करिए, जब भी आपको क्या हो कि अगर मतलब यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ते तो ये जरूर पढ़िए, ठीक है ना। जिसका जब बारी आएगा क्वेश्चन का ना उसके साथ बताएंगे। अब आपको पर्सनल कोई चीजें है ना वो सब क्वेश्चन को हम मेंशन करेंगे धीरे धीरे, तो सब डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। थोड़ा स्थिर रखिए। देखिए कारण निम्नलिखित में से कौन सा आपका विकल्प सही नहीं है। तो क्वेश्चन पढ़ते समय ये ध्यान रखना है कि सही पूछा जा रहा है कि नहीं पूछा जा रहा है, सही पूछा जा रहा है कि गलत पूछा जा रहा है। यहाँ पे कह रहा है कौन सही नहीं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें, कंप्यूटर के अंदर जो सबसे छोटा यूनिट होता है उसे हम क्या बोलते हैं, बिट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बिट। बिट मतलब आपका बाइनरी डेसिमल, मतलब सबसे आपका ही छोटा होता है। बिट के बाद हमारा क्या होता है, बिट से बड़ा क्या होता है आपका, तब बाइट होता है, बाइट होता है, ठीक है। तो देखिए ये आपका अगर हम बात करें तो एक आपका बाइट, एक आपका बाइट बराबर कितना आपका एट बिट होता है। समझ गया बात। तो एक आपका निब्बल भी होता है, क्या होता है आपका निब्बल, क्या होता है आपका निब्बल भी होता है। ये निब्बल क्या होता है, तो निब्बल में आपका एक निब्बल बराबर कितना होता है आपका, एक निब्बल बराबर, ये आपका एक लिखा हुआ है, ठीक है ना, एक निब्बल बराबर आपका चार बिट होता है। समझ गए बातों को। एक बार एगो प्रश्न पूछा गया है एसएससी के द्वारा, लोग को दिमागे घुमा दी, मतलब थोड़ा जो दिमाग नहीं लगाया उनको घुमा दिया। कहा क्या कि जैसे कि यहाँ पे देखिए एक आपका बिट बराबर आठ बाइट, वो पूछा था एक निब्बल बराबर कितना आपका बाइट होगा, तो एक आपका निब्बल, निब्बल बराबर हाफ क्या हो जाएगा आपका, यानी कि बाइट हो जाएगा। यही पूछा था, लोग सोच ही नहीं पा रहे थे कि इसको कैसे कोरिलेट करें, बहुत सारे लोग गलत करके इसको आ गए, ठीक है। एक निबल, जैसे देखिए यहाँ पे आप दो से गुना करिएगा तो क्या आ जाएगा आपका, मतलब एक हो जाएगा, तो एक बाइट बराबर दो निबल बोल सकते हैं या फिर आठ आप बीट बोल सकते हैं। तो ये सभी को आप ध्यान में रखिएगा। दूसरी बात क्या, हम थोड़ा और डिस्कस करें। देखिए जैसे कि आपका क्या होता है, छोटा सबसे आपका के बी, उसके बाद आपका एम बी, फिर आपका जी बी, फिर आपका टी बी, फिर आपका क्या होता है यानी कि पी बी, उसके बाद आपका यानी कि जेड बी जेटा बाइट, उसके बाद आपका क्या यानी कि योटा बाइट। तो K B M B G B T B P B E B होता है, बीच में एगो ई बी भी होता है, देखिए यहाँ पे ई बी होता है यानी कि ई बी, जेटा बाइट और उसके बाद आपका योटा बाइट, ठीक है। अगर इसको हम देखें, ठीक है, इसको अगर हम देखें, देखिए अगर इसको हम देखें, देखिए इसको अगर हम देखें ना, यहाँ पे देखिए अगर हम इसको देखें तो ये हमें दो चीजें में, यहाँ पे देखिए, यहाँ अगर इसको हम देखें तो ये चीजें की अगर हम बात करें, ये हमारा क्या है केबी में। इसको अगर हम बाइनरी में लिखते हैं कोई भी चीज बाइनरी में, बाइनरी में, या फिर एक किसमें लिखते हैं डेसिमल में, डेसिमल में। जब बाइनरी में लिखते हैं तो दो के पावर कितना होता है, ये दस, ये कितना होता है दो के पावर में बीस, ये होता है दो के पावर में आपका तीस, ये होता है आपका दो के पावर में चालीस, ये होता है आपका दो के पावर में पचास, ये होता है आपका दो के पावर में साठ, ये होता है आपका दो के पावर में सत्तर, ये होता है आपका दो के पावर में अस्सी, ठीक है। ये बाइनरी में है। और इसी चीज को अगर हम डेसिमल में लिखे डियर, किसमें, डेसिमल में, ठीक है, तो डेसिमल में इसको कैसे लिखते हैं, तो दो के पावर हम आने की, सॉरी दो के पावर बोल दिए, दस के पावर, दस के पावर तीन, इसको लिखेंगे दस के पावर आपका दस के पावर छः, इसको लिखेंगे दस के पावर आपका नौ, इसको लिखेंगे दस के पावर बारह, इसको लिखेंगे दस के पावर पंद्रह, इसको लिखेंगे दस के पावर आपका अठारह, इसको लिखेंगे दस के पावर इक्कीस, इसको लिखेंगे दस के पावर आपका यानी कि चौबीस। ये सब आपका किसमें होता है, बाइट में। ये सब किसमें होता है आपका, बाइट में। यहाँ भी आपका बाइट है और यहाँ भी आपका क्या है, तो आपका यानी कि बाइट, ठीक है। तो बाइनरी में लिखेंगे तो दो के पावर दस से शुरू करेंगे। ये पहले आपको सीक्वेंस याद रहना चाहिए, K B M B G B T B P B E B zettabyte yottabyte, ठीक है ना। मतलब ये हर आगे वाले में बढ़ेंगे ना तो दस सौ हम चौबीस से क्या करेंगे, गुना करेंगे। जितना आगे बढ़ना है पीछे वाले में दस सौ चौबीस से गुना करके हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए कह रहा है कौन गलत है, तो एक आपका एम बी बराबर देखिए दो के पावर आपका दस के बी, ठीक है, एक एम बी बराबर दो के पावर आपका बीस बाइट है, तो अगर के बी में करेंगे ना तो दस हो जाएगा, तो ये आपका बिल्कुल सही है। ये कह रहा है एक जीबी बराबर दो के पावर आपका बीस बाइट, हाँ देखिए एक जीबी बराबर दो के पावर आपका बीस बाइट, अरे यहाँ पे तो गलत दे दिया बाइट, ठीक है ना, जब बाइट में दिया है ना तो के बी एम बी जी बी यहाँ पे तीस देना चाहिए, यहाँ पे क्या होना चाहिए आपका तीस होना चाहिए, ठीक है। देख लेते हैं ना, गलत पूछ रहा हम देख लेते हैं। एक जीबी, यहाँ भी एक जीबी दिया, यहाँ जीबी, तब यहाँ क्या कर देता बीस है ना, मतलब यहाँ एम बी कर देता, देखिए यहाँ एम बी कर देता तभी क्या हो जाता आपका सही, यहाँ आपका जीबी कर देता ये भी सही ये भी सही, तो गलत आपका क्या होता ऑप्शन आपका डी जो है ये गलत है, क्योंकि एक एमबी में आपका बिट जो लिखा है ये आपका क्या होता है गलत, मतलब यहाँ जो है आपका, ठीक है ना, ये चीजें आपका ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा डी, क्योंकि एक एमबी में अगर हम बिट देखें, ठीक है, दो के पावर कितना लिखा है तेरह, देखिए कहीं से आपका नहीं बन रहा, ठीक है, इसको एमबी कर लीजिए, ठीक है, इसको एमबी कर लीजिए, ये आपका बीस हो जाएगा, ये आपका दस हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा तो तीस हो जाएगा। तो अब ये सब हमारा क्या हो गया सही हो गया, ठीक है ना, ये सब हमारा क्या हो गया सही हो गया। चैप्टर वाइज क्लास करवाया या मिक्स, ये मिक्स हो रहा है, लेकिन पेड बैच में सब कुछ आपका चैप्टर वाइज होता है, वहाँ चैप्टर वाइज पहले पढ़ाया जाता है, उसके बाद आपका चैप्टर वाइज क्या होता है तो मतलब क्वेश्चन होता है, ठीक है ना, तो ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है, मतलब ये ये और ये आपका सही है, ठीक है, ये ये सही है आपका, ठीक है। यहाँ बिट कर दिया, ठीक है। अगर एमबी की बात करता तो अगर हम बाइट में देखते तो एमबी की अगर बात करता तो बाइट में देखते, यहाँ पे देखिए आपका बाइट में एमबी के देखते तो दो के पावर कितना होता है आपका बीस और बाइट में होता, ठीक है ना, और वहां तो बीट लिख दिया था और बढ़ना चाहिए ना। चलिए अगला देखिए, अगला आपका क्वेश्चन नंबर नौ है। नौ नंबर क्वेश्चन आपका न्यूमेरिकल है, हम एक दो क्वेश्चन हर दिन आपको न्यूमेरिकल भी देंगे सर, इसका पीडीएफ विद्युत बैच में नहीं नहीं कई जगह डाला और विद्युत बैच में क्या रामबान से ले लीजिए ना, बात तो वहीं पर गया ना, रामबान से ले लीजिए। चलिए अगला देखिए, अगला आपको इसको किसमें आने की अष्टक में ऑक्टल नंबर में दिया आपको डेसिमल में, हम आपको नंबर पूरा बता दिए। ऑक्टल का मतलब क्या होता है, जीरो से लेकर के सात तक इसका रेंज होता है, ठीक है ना। तो देखिए ये नंबर आपको ऑक्टल में क्या है, एक दो तीन चार और पांच, इसको आपको बदलना किसमें है, तो इसको बदलना है डेसिमल में। जब ये डेसिमल में बदलना है यहाँ, इसके मतलब यहाँ से आपको शुरू करना, आठ के पावर जीरो, आठ के पावर वन, आठ के पावर आपका दो, आठ के पावर तीन और आठ के पावर चार, इसको इससे गुना कर देना, यहाँ जो भी आएगा उसको आपको क्या करना है, जोड़ देना। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा इसको नीचे करना चाहिए हमको, देखिए अगर इस चीज को अगर बदलिएगा आठ के पावर जीरो का मतलब वन, इसका मतलब क्या हो गया आपका आठ के पावर आने के आठ के पावर वन मतलब आठ हो गया, ये कितना हो गया आपका चौंसठ, और ये आपका जो भी होगा यहाँ आठ के पावर तीन करके आपको लिखना है, मतलब आपको बनाना है। उसके बाद यहाँ आठ के पावर जो भी होगा चार करके आपको बनाना है। उसके बाद इसको गुना करना है इसमें, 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 इसको गुना करना है आपका इसमें, और यहाँ जो भी आएगा वो आपका हो जाएगा। इसको जब करिएगा तो या ये आपका इसको मतलब मान लीजिए कि इसको कैलकुलेशन करके एक से गुना करिएगा तो कितना आएगा आपका चालीस छियानवे आएगा। यहाँ पे कैलकुलेशन ये करना आपका काम है, मैं प्रोसीजर पूरा बता देता हूँ। उसके बाद जब इसको करेंगे तो कितना हो जाएगा देखिए सबसे पहले बात यहाँ पे आठ के पावर आपका तीन है तो मतलब आपका चौंसठ गुने में आठ हो जाएगा, आठ चौक बत्तीस के दो तीन हो जाएगा, आठ छः अड़तालीस, तीन आपका कितना इक्यावन, पाँच सौ बारह, और पाँच सौ बारह गुने में अगर हम यहाँ दो करते तो कितना आ जाएगा आपका दस सौ आपका चौबीस, तो कितना आ जाएगा आपका दस सौ आपका चौबीस। उसके बाद देखिए यहाँ चौंसठ गुने में तीन तो कितना आ जाएगा एक सौ बिरानवे, प्लस में आठ गुने में चार तो कितना आ जाएगा बत्तीस, और पाँच गुने में एक तो कितना आ जाएगा पाँच। जब इस सबको जोड़िएगा तो आपको कितना आ जाएगा तिरपन सौ आपका उनचास आ जाएगा। कितना आ जाएगा तिरपन सौ उनचास आपका आ जाएगा, ठीक है ना। ये आपका डेसिमल में आएगा, और ये जो हमारा नंबर दिया था ये हमारा बेस आठ ऑक्टल में दिया था, तो ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्या आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन आपका बी। समझ गया बातों को। अगर ये चीजें मान लीजिए कि अगर ये चीजें रहता बाइनरी में तो यहाँ आठ की जगह क्या करते दो कर देते, बस आठ की जगह क्या करते दो। ओह हाँ तिरपन सौ उनचास, बहुत लोग को सही है, good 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 good, क्या बात है, आप लोग एकदम हल्का मचा दिए कंप्यूटर में, समझ रहे हैं। ऑक्टल से डेसिमल में कन्वर्ट कर रहे हैं, मतलब समझ रहे हैं आपके पास नॉलेज है, और नहीं है तो हम सिखाने के लिए तो बैठे ही हैं। अरे जिनके पास नहीं है टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इतना सारा क्लास लाएंगे ना कि सब कुछ सिखा देंगे, बस आपको टाइम एक घंटा निकालना है और कुछ नहीं करना। चलिए अगला देखिए, अगला आपका दस नंबर क्वेश्चन है, देखिए क्या कर, आज आज के लिए लास्ट क्वेश्चन होगा, टाइम हो गया हमको लग रहा है, टाइम हो गया, हाँ टाइम होने ही वाला है। काम देखिए कह रहा है कि भंडारण की निम्नलिखित इकाई को सही क्रम में आपका रखिए, जिसमें पहले आपका लघुत्तम इकाई से प्रारंभ करते हुए दीर्घतम इकाई की ओर चलते जा रहे हैं। लघुत्तम मतलब छोटका से आपको बड़का की तरफ बढ़ना है, कहाँ बढ़ना है, छोटका से आपको बड़का की तरफ बढ़ना है, किधर बढ़ना है, छोटा से आपको बड़ा की तरफ जाना है। समझ गए बातों को, किधर, छोटा से आपको बड़ा की तरफ जाना है। बताइए हम देख लेते पीडीएफ लॉक अगर हो गया होगा तो हम उसको ओपन करवा देते, पीडीएफ खुलना चाहिए यानी कि सर मुझे आपकी, हाँ ठीक है, thank you thank you thank you. चलिए आगे देखिए, तो सबसे पहले इसमें क्या दिया आपका, बाइट दिया है, उसके बाद आपका मतलब बीट दिया तब बाइट, तो सबसे छोटा आपका क्या होगा, बिट। सबसे पहले आपका क्या आएगा, बिट, बिट के बाद आपका क्या होगा तो बाइट होगा, और बिट हो गया बाइट हो गया तब आपका क्या होगा केबी, इसके बाद आपका क्या होगा तो केबी, केबी के बाद एमबी होता है कहीं, हाँ मेगा बाइट भी दिया है, इसके बाद आपका क्या होगा तो एमबी, एमबी के बाद आपका क्या होता है जीबी, तो आपका आने की जीबी भी दिया है, और जीबी के बाद आपका क्या होता है टीबी, आने की टेराबाइट आने की टीबी भी दिया है। अब ये सीक्वेंस देख लीजिए सर, ये सीक्वेंस के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले छः दो एक आने की छः दो एक, उसके बाद क्या आप एम बी, मतलब इसके बाद आपका क्या तीन, और उसके बाद क्या जीबी पाँच, और उसके बाद आपका क्या बच गया वो चार। अब ये देख लीजिए छः दो एक तीन पाँच चार, छः दो एक तीन आ, तीन पाँच चार, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ए, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा A A A A, option number A, छः दो एक तीन चार। समझ गए, समझ गया बात। चलिए।
अब अपना आगे ये पीडीएफ कहाँ मिलेगा एक बार मैं फिर से बता देता हूँ, ठीक है। और आपको डेली जुड़ना है, एक दिन भी मिस नहीं करना है, क्योंकि एक बार अगर आप इसको देखिएगा कि कितना कुछ हमने पढ़ा है, ये सब अगर डेली बेसिस पे अगर आप स्टोर कर लेते, देखिए आप अगर नहीं पढ़ते हैं ना तो जिसको सिलेक्शन लेना है वो पढ़ रहा है, ठीक है, आपको कंटेंट मिल रहा है, सही चीज़ें मिल रहा है, पसंद आ रहा है, तो आपको सिर्फ जुड़ना ही है ना, ठीक है, यहाँ जुड़ना ही है ना, तो बस आपको जुड़ करके मोबाइल का इंटरनेट अगर नहीं पढ़िएगा तो शॉर्ट मतलब जो शॉर्ट वीडियो देखने में ख़त्म हो जाएगा, तब पढ़ ही क्यों नहीं लीजिएगा मेरे भाई, छः महीना के बाद अपना अपना ऑफिस में रहिएगा, ठीक है ना, जहाँ आपको पूरा सुख सुविधा मिलेगा, आपके मम्मी पापा को भी खुशी होगा, आपके टीचर को भी खुशी होगा कि आप मतलब हमें खुशी इसलिए होगा क्योंकि हम आपको पढ़ाए हैं, कुछ योगदान। देखिए आपका सिलेक्शन होता है तो नो डाउट मैक्सिमम योगदान आपका होगा, लेकिन कुछ तो हमारा भी होगा ना, कुछ तो हम भी कोशिश किए ना आपके साथ, तो ये सब जरूर रहता है, ठीक है। तो आप निश्चित रूप से जुड़िए, आप छोड़ दीजिए कि किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपके एग्जाम में कंप्यूटर आने वाले हैं ना, बस आप हमसे जुड़िए, हम आपको बहुत कुछ सिखा देंगे, एग्जाम में सीधे सीधे काम आने वाला। हम एक कोटा वो क्वेश्चन लेकर के नहीं आते हैं जो आप बिना मतलब के परेशान होइए। दस क्वेश्चन पढ़ाएंगे ना तो दसों के दसों डिट्टो पावर वाला क्वेश्चन होगा, समझ गए बातों को, डिट्टो पावर वाला क्वेश्चन। देखिए यहाँ से इतना सीखिए, इससे इतना भर के सीखिए, इससे इतना भर के सीखिए, इससे फिर ये चीज़ें सीखिए। इसमें हमने आपको प्रैक्टिकल भी दिखलाया, ठीक है, यहाँ भी आपको ये सब लैंग्वेज के बारे में बताया आपको, ठीक है। यहाँ पे भी मैंने पावर पॉइंट से वर्ड के लिए क्या होता है, पिक्चर के लिए क्या होता है, शॉर्टकट की बताया। उसके बाद ये चीज़ें भी हम आपको पूरा एक्सेल वर्ड सब खोल करके दिखाया, ठीक है। उसके बाद आपका ये पहला क्वेश्चन था जो नॉर्मल वाइड हम आपको प्रैक्टिकल के माध्यम से भी बताएं। तो इन सब चीज़ों पर अगर आप ध्यान रखते हैं तो किसी का मजाल है कि आपका सिलेक्शन रोक देगा? नहीं, क्योंकि आपके अंदर स्ट्रेंथ होगा, रियल वाला होगा, ठीक है, फेक फेकौल वाला नहीं कि कोनो किताब को खोले उघा रहे हैं, आधा पढ़े आधा नहीं पढ़े, कंसेप्ट क्लियर नहीं, यहाँ ईच एंड एवरीथिंग हम आपको क्लियर कराएंगे डियर, ठीक है ना। तो आप चिंता ना करिए, ठीक है, बस मेरे साथ आप जुड़िए, सिर्फ क्या करिए, मेरे साथ आप जुड़िए, बस यही काम आपको करना है। इंटरनेट बचा रहता है सुबह में, और कमी है तो आप ये लाइब्रेरी में बैठे कहीं भी बैठे ना, एक घंटा इसको देख लिया करिए, ठीक है। कोई लाइव नहीं देख पाते रिकॉर्डेड देख लीजिए।